नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकेंड हाफ में। अगर हम करंटली निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड उन्नीस हज़ार तीन सौ इकतीस पे और बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड पैंतालीस हज़ार नब्बे के करीब। आज यहाँ पे फिन निफ्टी की एक्सपायरी है तो कोई ज़्यादा बड़ा जैकपॉट यहाँ पे फाइंड आउट करने की कोशिश मत करिएगा। जिन लोगों ने मॉर्निंग में पुट बाय करी थी आपकी बीस हज़ार दो सौ की, उसमें उनको प्रॉफिट काफ़ी अच्छा मिल रहा होगा क्योंकि डबल हो चुकी है, तो उसको एक बार प्रॉफिट बुक कर लें, वो ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि मार्केट एक पॉजिटिव मोमेंटम है और सपोर्ट के आसपास आ चुका है, तो यहाँ से बाउंस करने के चांसेस बहुत हाई हैं। ठीक है, अब अगर यहाँ पे एनालिसिस के तौर पे देखा जाए तो मेरा नॉर्मली डे लो के टारगेट के लिए मैं प्ले करता हूँ, तो आज का डे लो का टारगेट मेरे को ऑलरेडी निफ्टी, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी में ऑलमोस्ट मिल चुका है, तो मैंने अपनी पोजीशन यहाँ पे एग्जिट कर ली है, है तो वो चीज़ है। और ये आपका एक सपोर्ट एरिया भी है, यहाँ पे कल मैंने आपको बताया था। देखो ऊपर से खुला नीचे आ रहा है तो यहाँ कहीं सपोर्ट लेने के चांसेस के बहुत हाई हैं, क्योंकि कल भी इसने इसी लेवल को आके रिस्पेक्ट किया था, तो वो इम्पोर्टेंट है। अगर ऑप्शन चेन डाटा को अगर आप देखोगे यहाँ पे तो उन्नीस हज़ार तीन सौ की कॉल पे सत्तर लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, काफ़ी हद तक शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे बनती हुई दिखाई दे रही है। उन्नीस तीन सौ के पुट पे करीब एक करोड़ तेरह लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। उन्नीस चार सौ की कॉल पे एक करोड़ सत्रह लाख का ओपन इंटरेस्ट है और पुट पे कितना है, फिफ्टी सेवन लाख का। अब देखो यहाँ पे एक चीज़ क्लियरली समझ लीजिएगा कि इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, जब तक उन्नीस तीन सौ के नीचे निफ्टी ट्रेड का ट्रेड नहीं करेगा तब तक यहाँ पे कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, तब तक ये पॉजिटिव साइड पे ही बिहेव करेगा। नीचे सपोर्ट लेके हो सकता है थोड़ा सा बाउंस आ जाए, बाउंस में आप हो सकता है ट्रैप हो जाओ और साइडवेज चला जाए, इस तरीके का यहाँ पे माहौल बन सकता है। अगर चार्ट पे चलेंगे तो देखो यही इंपॉर्टेंट लेवल है जिसके बात मैं आपको कर रहा हूँ, ठीक है, ये ठीक है। कल के दिन में इसने इसके नीचे कामकाज नहीं किया था, थोड़ी देर के लिए गया फिर नीचे नहीं गया। अगर ये इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो फिर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं उन्नीस हज़ार दो सौ चालीस या फिर उन्नीस हज़ार दो सौ तक भी ये चला जाए। क्यों? क्योंकि जाहिर सी बात है ऑलरेडी मार्केट काफ़ी ज़्यादा चला हुआ है, टॉप से सेलिंग आ रही है, तो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि उन्नीस हज़ार तीन सौ के नीचे अगर ये जाता है तो उन्नीस तीन सौ के नीचे क्या होगा, पुट राइटर्स थोड़ा सा टेंशन में आएंगे कि अब मार्केट लगता है ऊपर नहीं जा पाएगा, हमें अपनी पोजीशन को छोड़ना चाहिए, तो वो वहाँ पे अपनी पोजीशन को छोड़ना स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो देखो बैंक निफ्टी के लिए अब जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो आपका यही है, ठीक है ना, इसके आसपास ये ट्रेड कर रहा है। इसके नीचे गया तो फिर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये फिर अराउंड पैंतालीस हज़ार और चवालीस हज़ार नौ सौ तक भी जा सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और फिन निफ्टी की बात कर लेते हैं तो फिन निफ्टी के लिए जो इम्पोर्टेंट है, देखो एक गैप बना है, गैप बना है तो जाहिर सी बात है नीचे आ रहा है, तो यहाँ पे ऑलरेडी डे लो का हिट टारगेट हिट हो चुका है। अब इसके लिए बीस हज़ार तीन सौ तीन सौ के अंदर आ गया तो फिर आपको फर्दर यहाँ पे एक बार सेल ऑफ देखने को मिल सकता है, तो उस पर आप ज़रूर अलर्ट रहिएगा, ठीक है ना। क्योंकि ये चैनल, इस चैनल का अगर हम करें कि गैप अप खुला, गैप अप खुलने के बाद दोबारा से नीचे आ रहा है तो चांसेस बन सकते हैं कि ये इसको भी ब्रेक करके नीचे की तरफ आ सकता है। तो थोड़ा सा आपको ना थोड़ा सा अलर्ट होके कामकाज करना, कोई एग्रेसिव प्लान मत करिएगा, क्योंकि शॉर्ट साइड की पोजीशन है और क्या है मार्केट पॉजिटिव है, कहीं से भी कोई भी रिवर्सल आया तो आप ट्रैप हो सकते हो। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। बाकी अगर ये इस चैनल के अंदर नीचे जाने की कोशिश करता है प्राइस एक्शन बना के, तो 20,230 के नीचे तो फिर इसके पास काफ़ी जगह है गिरने के लिए, तो वो पॉइंट आप क्लियरली समझ लीजिएगा, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं। करंटली फ्लैट से हैं, कुछ ज़्यादा बड़ी पॉजिटिविटी ज़्यादा बड़ी नेगेटिविटी यहाँ पे नहीं दिख रही है। ओवर द नाइट भी ये फ्लैट से ही कामकाज कर रहे थे, तो हमारे मार्केट में हो सकता है आज का दिन थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग वाला हो, क्योंकि एक्सपायरी या फिन निफ्टी की एक्सपायरी की वजह से क्या हो सकता है कि थोड़ी बहुत कंटिन्यू प्रॉफिट बुकिंग रह सकती है, क्योंकि जाहिर सी बात है बिल्कुल लाइफ टाइम हाई पे अगर इंडेक्स खुल रहा है तो कहीं ना कहीं जो कॉल राइटर हैं वो ट्रैप्ड हैं और वो थोड़ा बहुत मार्केट को नीचे लाने की कोशिश कर सकते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे क्या होता है, उन्नीस तीन सौ के नीचे जाता है नहीं जाता है, that is the important point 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 for the Nifty, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।